नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। दोस्तों, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे लाभदायक वीडियोस लेकर आते हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती हैं और आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। तो दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आइए अब हम देखते हैं आज की वीडियो में क्या है खास। आज की वीडियो में हम आपको स्वस्थ रहने के लिए क्या करें और कैसे करें, ये सब आपको इस वीडियो में हम बताते हैं। जी हाँ दोस्तों, हर कोई व्यक्ति यही चाहता है कि हम स्वस्थ जीवन जिए, पर लेकिन ऐसा नहीं हो पाता। जी हाँ दोस्तों, आज के हर कोई व्यक्ति स्ट्रेस से परेशान है और उन्हें रात को दवा खानी ही पड़ती है। जी हाँ दोस्तों, आप सब भी जानते होंगे कि 50 साल पहले कोई भी बीमार ज़्यादा नहीं पड़ता था। यदि कोई ज़्यादा बीमार पड़ता भी था तो उनके लिए आयुर्वेदिक इलाज होते थे उनके पास। दोस्तों, पुराने समय में लोग सबसे पहले ज़्यादा बीमारियों से घिरते भी नहीं थे, क्योंकि वह रोज़ सुबह उठकर व्यायाम करते थे और अपने घर से बाहर टहलने जाते थे और सुबह की हवा का आनंद लेते थे और वह स्वास्थ्य फ़ूड भी खाते थे। पर दोस्तों, आज की ज़िंदगी में क्या हो गया है कि लोग एक तो सोए रहते हैं लेट तक और अपनी ऑफ़िस लाइफ में इतना बिज़ी हो गए हैं कि वह सुबह उठते हैं, ना ढंग से खाते हैं और ऐसे ही चले जाते हैं। और दोस्तों, बाहर का जंक फ़ूड तो उन्हें इतना पसंद आ गया है कि वह घर का खाना भूल ही गए हैं। इसलिए आज की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा लोग बीमारियाँ फैल गई हैं और बहुत से लोग बीमार पड़ते हैं। दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि आप निरोग रहे तो आपको सबसे पहले जंक फ़ूड यानी कि फास्ट फ़ूड खाना छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों 50-60 साल पहले कभी भी मरीजों को डॉक्टर्स के पास नहीं जाना पड़ता था, क्योंकि दोस्तों वह घर का स्वास्थ्य खाना खाते थे और अपने आप को स्वस्थ रखते थे। जी हाँ दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि घर में कुछ ऐसे घरेलू चीजें होती है जिनका हम उपाय कर कर अपनी बीमारियों से निजात पा सकते हैं और यह बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। जी हाँ दोस्तों, चलिए अब हम आपको उन उपायों के बारे में बताते हैं। तो मेरा इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको बेहद लाभ होगा। तो दोस्तों, यदि आप सुबह सुबह उठकर थोड़ा सा व्यायाम और दो गिलास पानी का सेवन करें तो आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होगा, क्योंकि दोस्तों पानी पीने से हमारी बहुत सी बीमारियां कम होती है और हम 40% बीमारियों से बच जाते हैं। और दोस्तों, आपको अपनी डेली रूटीन में गर्म पानी का भी जरूर सेवन करना चाहिए, क्योंकि गर्म पानी हमारे शरीर के लिए काफी अच्छा होता है। और दोस्तों, यदि आप गर्म पानी को पीते हैं तो आपकी कई बीमारियां दूर हो जाती हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको ब्रेकफास्ट करना भी जरूरी होता है। कई लोगों को आजकल ऐसा लगता है कि उनके लिए ब्रेकफास्ट अच्छा नहीं होता, पर दोस्तों आप गलत हैं, आपको ब्रेकफास्ट जरूर करना चाहिए। पर दोस्तों आपको एक बात और बता दूं, ब्रेकफास्ट ही नहीं, ब्रेकफास्ट के साथ साथ आपको लंच डिनर भी टाइम से लेना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, यदि हम ऐसा करते हैं तो हम एक निरोगी व स्वस्थ जीवन को जी सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, हमें खाने में अपने पौष्टिक आहार भी यूज करने चाहिए। यदि हम पौष्टिक आहार लेते हैं तो हमें ऐसे ही कई बीमारियों से छुटकारा मिल जाता है।
जी हाँ दोस्तों, यदि आप पौष्टिक आहार खाते हैं तो आपको याद रहे कि हरे पत्ती वाली सब्ज़ियाँ ही खानी चाहिए। उनमें अनेक मात्रा में प्रोटीन, फाइबर और मिनरल्स जैसी पोषक तत्व होते हैं जो हमारे शरीर को स्वस्थ रखते हैं। इससे आपको फ्यूचर में या प्रेजेंट में बहुत सारी बीमारियों से निजात मिलता है। साथ ही दोस्तों, आपको नशे भी नहीं करने चाहिए क्योंकि नशीली पदार्थ हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होती है। तो दोस्तों, आप जितना हो सके अपने नशों से बचे रहें। जी हाँ दोस्तों, चाहे अल्कोहल हो चाहे सिगरेट हो, ये दोनों चीज़ें हमारे शरीर पे बहुत ज़्यादा हानिकारक होती है और ये हमें बहुत ज़्यादा बीमार भी कर सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आपको नशे की लत लगी हुई है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए कि आप नशे को छोड़ दीजिए। दोस्तों, यदि आप 45 मिनट भी अपनी डेली रूटीन में अपनी व्यायाम को ऐड करें तो यह आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। दोस्तों, आप रनिंग, वॉकिंग, साइकिलिंग, आप कुछ भी इसमें अपनी एक्सरसाइजों को शामिल कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, रोज़ाना आप चार से पाँच लीटर पानी पीना ना भूलें। यह आपके लिए बेहद फायदेमंद होता है और आपके शरीर के लिए भी अच्छा होता है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कि हमारा बहत्तर परसेंट शरीर पानी से बना हुआ है। तो दोस्तों, आपके शरीर में पानी के लिए बहुत ज़्यादा लाभ होता है और आपके शरीर में पानी की कमी भी नहीं होती है। जी हाँ दोस्तों, और हमें उसके साथ ही शाकाहारी भी बनना चाहिए क्योंकि शाकाहारी भोजन हमारे स्वास्थ्य के लिए बेहद अच्छा होता है। इससे हमारे शरीर को कोई भी परेशानियां नहीं होती है और ये हमारे शरीर को पौष्टिक आहार देता है। जी हाँ दोस्तों, ये सब कर कर आप अपने जीवन में स्वस्थ रह सकते हैं और आप अपने शरीर को निरोग बना सकते हैं। तो आप भी इन सब चीज़ों का ध्यान रखें और स्वस्थ रहें दोस्तों, क्योंकि स्वास्थ्य ही जीवन है। आज के दुनिया में हर कोई स्वस्थ रहने के लिए जुटा हुआ है और वह अपने स्वास्थ्य के लिए व्यायाम और अपने भोजन पर भी ध्यान देता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो एक नए टिप्स के साथ। तो दोस्तों, उसी के साथ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और दोस्तों, यदि आप हमारा वीडियो देख रहे हैं तो हमारे वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें, क्योंकि हमें ऐसे ही कुछ वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती है और हम ऐसे ही जागरूक होते हैं और हमें पता रहता है कि आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं।